पब्लिक टीवी आपकी आवाद उन्होंने कहा कि भाजपा को इस सोचना होगा कि आखिर क्यों पसमांदा समाज भाजपा के साथ नहीं है भाजपा को इस पर सोचना होगा और रणनीती बनानी होगी उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पसमांदा समाज को हक देने की बात कही थी इसका भी कि हम शुक्रियादा करते हैं उन्होंने पस्मंदा समाज के लिए जी एस्टी में छूट राजनेतिक हिस्सेदारी 35 प्रतिशत आरक्षन और मुरदबाद में निद्यातकों को सोकस में 7 प्रतिशत मिलने की मांगी है क्या नाम है आपका और इस प्रतिशत मैं सलाहुद्दिन मनसूरी आल इंडिया पस्मंदा समाज का राश्टी अद्धेश इसका उद्धेश यह है कि तीन जॉलाई को मानि प्रधान मंदी जी ने हैदाबाद के अंदर पस्मंदा समाज को हख देने की बात की थी हम उनके शुक्रगुलाद हैं कि उनने पस्मंदा समाज को याद किया और हमने उनके सामने अपनी समागे मांग है कि अगर आप पस्मंदा समाज को हख दियना चाहते हैं तो हमाहारी यह मांग्ए इन्हें पूरा करने का आप काम कि जैसे हमारी मांग है कि जो पस्पंदा समाज के लोग पूरे हिंदुस्तान के अंदर विजनिस वेपाद कर रहे हैं तो उनको विशेश कर जेस्टी के अंदर छूट दी जाए राज नेतिक इस्टेदारी दी जाए तैटिस पर्संड आरक्षर दिया जाए और मुरादाबाद के अंदर भी जो पीतलनगरी दस्त्रकात एस्टेशन के नाम से एक्सपोर्ड वगएरा होता है यहां से यहां पर धाई लोग पस्पंदा समाज के लोग वे रोजगार हुए हैं क्वूं क्यों सरकार ने जो फोकस दीआ कर थी एक्सपोरों को साथ पर्संड उसे घठाकर एक पर्संड कर दिया है हमारी मांग है को सात पर्संड कियa जाए वापस जिससे डिएलाक लोग यहीं मिल सके विए कहिए इसके अलावा यही मांगे है साधी के जिस तरीके से आप कह रहा है है कि हम पसवंदा समाज को पस्वंदा का हक देंगे dot हम यह कह रहा है कि देश के अंदर हमारे सामने डो गड़्बंदन है एक कि इंडिया टीवी एक इंडिया और एक एंडियें यह दोनों गड़बंदन से हमारी मांगे है कि पस्वंदा समाज जैसे विहाद के अंदर अभी जंगर्ना हुई है उस जंगर्ना के अंदर आया है कि 85% पस्वंदा समाज के लोग है तो सब समाज के लोग हैं जो वोड देने का काम करते हैं और लाज करते हैं अगले समाज के लोग अचा मेरे सवाल यह है कि आपने एक लाम मंद्र के लेंद्र मोजी का आभार वोग शफीक रामान बर्क है संबल की सांसर है वो लगातार सवाल यह कि राम मंद्र की तुफैसले में कहीं तो अच्छी नहींगी उसके निर्णा में ठीक नहींगी तो किसी सवकार का फैसला नही के फैसले का हमने स्वावन किया है और उस वक्त जो फैसला आया था उसे मुसलमान ने अदालत का फैसला मानते हो उसका स्वावन का अगर वो सही जगा पर बनीवी है मस्जिदे तो उन्हें कोई नहीं चीन सकता किसी के अंदर इतने वो नहीं है जो वो मस्जिदों को चीने और जिस तरीके से जहां पर भी जिस तरीके की जाचे हो रही है जिसे बनारस के अंदर है अगर महां पर उस ऐसा जिसकी जाच हो रही है अगर उसके अंदर वो आता है तो किसी को भी कोई तुदात नहीं होगा और अगर मस्जिर होगी तो मस्जिर है या मंदिर होगा तो बीजेपी को इस बात पर जहनता से विचार करना होगा कि हम सारी चीजे सारी योईजनाओं में लाप दे रहे हैं सब चीजे दे रहे हैं तो हमसे आखिर पस्वंदा समाज या मुश्लिम समाज क्यों नहीं चुड़ा क्या वज़ा है उस पर गहनता से उन्हें विचार करना होगा और जो जहां कमिया है उन कमियों को दूर करना हूँ अबी अगर जुन नहीं जूड़ा करना है अब जिस तरीके से वह बात करना है जो योईजनाओं में वह लाप दे रहे हैं 35% अगर उनके लोगों का कुछ कोई भी आदमी कहीं किसी जिले के अंदर किसी शहर के अंदर कोई भी बात किसी तरह की करते किसी के बादे में तो उ उन्हें अपने लोगों को इस बात के निये आगा करना चाहिए कि किसी समाज के निये कोई भी गलत शप्त का इस्तामाल ना करें किसी से गलत बात ना कहें और सारे समाज जब वो उनका नारा है सब्का साथ सब्का विकास तो सब्का साथ सब्का विकास को लेकर चले और सब Public TV, आपकी अवाद